आज की वीडियो में हम बात करेंगे vector identity के बारे में। vector identity बेसिकली हमारी होती क्या है, जैसे हमारा डाइवर्जेंट होता है, इसे हम रिप्रेजेंट कर सकते हैं I del by del x. अब इसमें समेशन का साइन क्यों लगाया, बेसिकली डाइवर्जेंट होता क्या है, आई, यहाँ पे आई का के साथ कैप लगाना, I cap del by del x, J cap del by del y plus K cap del by del Z. तो इसे हम पूरा ना लिखने की जगह थ्री डी में हम क्या कर लेते हैं, इसमें केवल आई का कंपोनेंट लिख लेते हैं और समेशन का साइन लगा लेते हैं। समेशन का मतलब ये होता है कि ये हमारा जेड तक एक्सटेंड हो जाएगा। सिमिलरली हमारा क्या हो जाता है, यहीं से आ जाता है डाइवर्जेंस। यदि हमें किसी यहाँ पे एक दो चीज़ और याद रखने की है, जो हमारा फाई है वो as a scalar function represent करेंगे, ए और बी हमारा एक वेक्टर फंक्शन के रूप में रिप्रेजेंट होगा। तो ये नोटेशन है, ये ध्यान रखने है। फाई हमारा एज अ स्केलर फंक्शन यानी कि जिसका कोई नंबर, नंबर हो कॉन्स्टेंट की तरह यूज होगा, और ए और बी हमारे एक वेक्टर क्वांटिटी होंगी। ठीक, अब जैसे हमें डाइवर्जेंस ऑफ ए निकालना है तो इसे हम क्या बोल सकते हैं, डेल डॉट ए, और डेल की वैल्यू हमने क्या देखी है यहाँ से, summation I del by del x dot A, ये डाइवर्जेंस ऑफ ए हो गया हमारा। अब डाइवर्जेंस ऑफ ए में डॉट और क्रॉस प्रोडक्ट हमेशा याद रखना है किसमें लगता है, एक वेक्टर क्वांटिटी के साथ लगता है, पर डी बाई डी एक्स हमारी एक वेक्टर क्वांटिटी तो है नहीं, तो इसमें दो वेक्टर क्वांटिटी की क्या है, इसमें एक आई है और एक ए है, तो इन दोनों के बीच में डॉट आना चाहिए, तो इसे एडजस्ट कर लेंगे I dot del by del x into A. Basically ये क्या हमारा रिप्रेजेंट करता है, डाइवर्जेंस ऑफ ए को, और डाइवर्जेंस यही तो होता है, del A by del x plus del A by del y plus del A by del Z, यही तो होता है इसका डॉट प्रोडक्ट कर, यही तो ये हमारा समेशन ओपन होने के बाद आ जाएगा। अब यहाँ पे आई कैप क्यों आ रहा है, क्योंकि यहाँ पे हमने डॉट प्रोडक्ट अलग से लगाया नहीं है, वरना डॉट प्रोडक्ट के बाद डाइवर्जेंस में हमने लास्ट वीडियोज में देखा था ये आया। इसी तरीके से कर्ल ओपन होगा, कर्ल ऑफ ए क्या होता है, डेल का क्रॉस प्रोडक्ट कर दो वेक्टर ए के साथ, यानी कि डेल की value I del by del x cross A. अब जो क्रॉस प्रोडक्ट और डॉट प्रोडक्ट किसी दो वेक्टर के बीच में आता है, डेल बाई डेल एक्स हमारा एक वेक्टर नहीं है, तो हम दो वेक्टर के बीच में लगाने के लिए I cap cross del A by del x लिख देंगे, और इसे ही हम क्या कहते हैं, कर्ल ऑफ ए। इसे आप एक्सटेंड करोगे थ्री डी में तो आपकी कर्ल की वैल्यू आ जाएगी। तो ये कुछ हमारी क्वांटिटी है जो vector identity को प्रूफ करने में हेल्प करेगी। एक तो ये याद रखना phi as a scalar use होगा और ए, ए और B as a vector quantity use होगा। डाइवर्जेंस ऑफ ए को हम क्या लिखेंगे, I cap del by del x, और वो डाइवर्जेंस ऑफ ए को लिखेंगे I cap del by del x dot A, और डेल को क्या लिखेंगे, I cap del by del x. तो इस तरीके से हमें जहाँ भी हमें ये दिखाई दे तो हमें यहाँ पे डायरेक्ट डाइवर्जेंट लिखना है, जहाँ पे यहाँ पे ये दिखाई दे कर्ल लिख देना है, और यहाँ पर हमें ये दिखाई दे यहाँ पे डेल का साइन लगा देना है। तो ये vector identity में हमें ध्यान रखना है। तो नेक्स्ट मूव करते हैं vector identity पर।
तो पहली vector identity क्या है हमारी, divergence of phi A equal to क्या है हमारा, phi divergence of A plus gradient phi dot A. ठीक, ये हमें प्रूफ करना है। तो लेफ्ट हैंड साइड लेके चलेंगे क्या, डाइवर्जेंस ऑफ फाई ए। अब जहाँ पे फाई क्या है, एक स्केलर क्वांटिटी है, ए क्या है, वेक्टर क्वांटिटी है। ठीक, तो इसे किस तरीके से रिप्रेजेंट कर सकते हैं, डेल डॉट फाई ए, यही तो लिख सकते हैं इसे। अब डेल की वैल्यू क्या है, I del by del x dot phi A. अब फाई के साथ ए मल्टीप्लाई होने के बाद ये क्या बनना है, एक वेक्टर क्वांटिटी, और डॉट प्रोडक्ट भी एक वेक्टर क्वांटिटी के बीच में आता है, तो इसे ये भी तो लिख सकते हैं I dot del by del x phi A. ठीक, अब क्योंकि ये दो फंक्शन है, उनका क्रॉस क्रॉस वो प्रोडक्ट हो रहा है, तो इनका डिफ्रेंसिएशन किससे होगा, डिफ्रेंसिएशन बाई पार्ट से, पहले एक को छोड़ेंगे दूसरे का करेंगे, फिर दूसरे को छोड़ेंगे एक का करेंगे। तो हमने सबसे पहले क्या करा, फाई को छोड़ा, ए का करा तो del A by del x आ गया। अब की बार फाई का करा, ए को छोड़ दिया। याद रखें इसमें जो हमारा सीक्वेंस है वो बना के रखना है डॉट और क्रॉस प्रोडक्ट में, क्योंकि क्रॉस डॉट प्रोडक्ट में तो मैटर करे ना करे, क्रॉस प्रोडक्ट में ये मैटर करता है। तो इस वजह से हमें ए आगे नहीं लिख सकते कि जो हम ए छोड़ते हैं डिफ्रेंसिएशन के दौरान, इसमें पीछे ही लिखना पड़ेगा, पर डिफ्रेंसिएशन का रूल सेम लगेगा। अब आई को अंदर डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे दोनों में, I dot phi del A by del x आ जाएगा, प्लस समेशन आई डॉट इसके साथ del phi by del x A आ जाएगा। अब इसमें भी वही सेम चीज़ कि हमारा डॉट प्रोडक्ट और क्रॉस प्रोडक्ट किसमें होता है, दो वेक्टर क्वांटिटी के बीच में। अब क्या फाई एक वेक्टर क्वांटिटी है, नहीं है, तो फाई को हम क्या कर लेंगे, बाहर निकाल लेंगे एज अ कॉमन, क्योंकि स्केलर क्वांटिटी है फाई एक, तो फाई स्केलर है, इस वजह से हमारा समेशन से बाहर आ जाएगा। तो ये क्या हो जाएगा, I dot del A by del x plus ये समेशन नेक्स्ट क्या हो जाएगा, ये आई कैप है। इसमें क्या होगा, जो हमारा फाई है ये एक स्केलर वो वेक्टर क्वांटिटी नहीं है, पर ये स्केलर भी नहीं है, याद रखें, क्योंकि रेट ऑफ चेंज डिफरेंशिएशन हो रहा है तो ये भी बदलता रहेगा। तो ये समेशन से तो बाहर नहीं आएगा, पर क्योंकि डॉट प्रोडक्ट दो वेक्टरों के बीच में आता है और यहाँ पे एक जो है ये वेक्टर नहीं है, तो सबसे पहले इसे क्या करेंगे, एडजस्ट कर लेंगे del phi by del x से डॉट ए। अब आपके मन में ये भी आ सकता है कि इसके साथ वेक्टर बना रहे हैं तो इसके साथ भी, पर हमें ड्राइव करने के लिए यही वाला मेथड अप्लाई करना पड़ेगा। ठीक, अब ये किसकी वैल्यू है, डाइवर्जेंस ए की तो ये है, ये हमारा I dot del A by del x क्या देखा था हमने, डाइवर्जेंस ऑफ ए, तो ये हमारा बन जाएगा डाइवर्जेंस ऑफ ए प्लस, अब ये क्या है हमारा basically gradient, I del phi by del x, I del by del x क्या था, ग्रेडियंट डेल, और आगे क्या है फाई, तो ये क्या हो जाएगा डेल फाई डॉट ए, या हम डेल फाई को क्या लिख दें, gradient of A. Del phi क्या होता है हमारा, ग्रेडियंट होता है, तो हमें क्या प्रूफ करना था, phi divergence of A plus gradient phi dot A, इसे भी तो हम लिख सकते हैं डेल डॉट ए, तो इसे बेसिकली बस मैंने नोटेशन से रिप्रेजेंट कर दिया। तो इस तरीके से हम इन आइडेंटिटियों को प्रूव करेंगे। नेक्स्ट हम आइडेंटिटी देखेंगे, सेकंड आइडेंटिटी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए आपको यदि एक बार में ये वीडियो समझना है तो सबसे पहले पार्ट को आप दोबारा देखें, जब आपको नोटेशन समझ में आ जाएंगे कि किसको किससे नोटे, एक बार समझ जाओगे, क्योंकि है तो सिंपल वही तरीका, बस यहाँ पे नोटेशन करने का तरीका अलग हो चुका है। तो एक बार जरूर इसे कम से कम दो बार देखें वीडियो।